Hello friends, welcome to our new video. और ये वीडियो में हम NABARD Grade A का Phase-1 का कट ऑफ देखने वाले हैं पिछले चार साल का, 2017, 18, 19 और 20। और आपको पता है ये वीडियो इसलिए मैंने बनाया है कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स मुझे पूछ रहे थे कि सर लास्ट ईयर का कट ऑफ क्या था। तो मैंने थोड़ा सा, अ, मेरे पास जितना सारा कंटेंट था प्रीवियस वो सर्च किया तो मुझे प्रीवियस फोर इयर्स के कट ऑफ मिल गए। तो आपको क्या है, ये कट ऑफ से आपको एक अंदाज़ा आएगा। देखो कट ऑफ देखना मतलब every time it is not a good decision. Sometimes there might be वो drastic change in the cut offs, like very high और very low, which happen in the RBI grade B Phase-1 examination last year. तो बस ये आपको एक आइडिया आ जाए कि किस रेंज में रहता है, इसलिए हमने ये वीडियो बनाया था। तो अभी हम एक्चुअल देख, तो अभी ये है, अ, ये साल का NABARD Grade A का नोटिफिकेशन। अभी डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आया है। इसमें जो जनरलिस्ट पोस्ट होता है ना, हम जिसको ये कहते हैं कि आर डी बी एस कहते हैं, rural development banking service, generally इसके लिए कोई भी ग्रेजुएट अप्लाई कर सकता है। अभी हम इस साल का जो नोटिफिकेशन है डिटेल उसका वेट कर रहे हैं, वो आने के बाद मैं आपको फिर से सारी चीज़ें वो है उसमें की समझा दूंगा। तो अभी नियर अबाउट उसमें 148 वैकेंसी आई है ग्रेड ए में। और ये जो डेवलपमेंट बैंकिंग सर्विसेज है, रूरल, अ, डेवलपमेंट बैंकिंग सर्विस, इसमें भी, अ, ये जो आर डी बी एस पोस्ट है उसमें सेवन वैकेंसीज आई है ग्रेड बी में। एक्चुअली लास्ट टाइम ये नहीं आई थी, तो इसलिए जो लोगों का एज क्रॉस हो चुका है थर्टी, इसके लिए जनरली थर्टी फाइव मैक्सिमम एज रहता है, तो इसलिए जो लोगों का एज, अ, थर्टी क्रॉस हो चुका है वो इस अपॉर्चुनिटी का फ़ायदा ले सकते हैं। ये अभी का नोटिफिकेशन है और इसके पहले था उसमें लास्ट ईयर 2020 में आया था, उसमें 139 vacancies टोटल आई थी और उस टाइम ग्रेड बी का नोटिफिकेशन उसमें वैकेंसीज नहीं आई थी। तो अब ये देखते हैं कि 2020 में जो exam हुआ था ये उसका डिटेल कट ऑफ है। अभी हम ये जनरलिस्ट पोस्ट के लिए देख रहे हैं, इसको आर डी बी एस कहते हैं, S C S T O B C W S U R, यानी कि यू आर यानी कि अनरिजर्व कैटेगरी के लिए एक सौ अठारह पॉइंट फाइव ज़ीरो, ठीक है, one one eight point five zero cut off था जनरल कैटेगरी के लिए। बाकी सारा अगर आप अलग-अलग स्पेशलिस्ट डिसिप्लिन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो वो भी यहाँ पे आप देख सकते हैं। अभी यहाँ पे ये है, ये है सेक्शनल कट ऑफ्स, यानी कि, अ, ये है आपका रीजनिंग है, उसके बाद आपका, अ, कंप्यूटर नॉलेज है, जनरल अवेयरनेस है, ये इंग्लिश लैंग्वेज है, economic and social issues, agriculture, rural development and quant, ठीक है। तो अलग-अलग कैटेगरी के लिए सेक्शनल कट ऑफ कितना था, यानी कि मिनिमम मार्क्स आपको कोई सेक्शन, अ, क्लियर करने के लिए कितने चाहिए थे, यहाँ पे ये थे, बहुत ही कम है, मतलब सब लोगों को इतने तो मार्क्स मिल ही जाते होंगे। तो अभी ये है 2019 का, इसमें देखिए 129 कट ऑफ था, आई थिंक ये हाईएस्ट कट ऑफ रहा होगा।
उसके बाद ये सेक्शनल Cutoff देख लीजिए, उस साल के 2019 के कितने उसी रेंज में थे। यहाँ पे ये मार्क्स भी दिए, यानी कि अलग-अलग सेक्शन को कितने मार्क्स थे, जो कैंडिडेट्स नए होंगे उनको पता होगा। जो एग्रीकल्चर रूरल डेवलपमेंट उसको 40 मार्क है, ईएसआई को 40 मार्क है एंड इंग्लिश को 40 मार्क्स है। तो ये जो सेक्शन है आपका इंग्लिश है, उसके बाद ईएसआई है एंड एआरडी, ये आपके हाई वेटेज वाले एरियाज है और बाकी सारे सेक्शन को 20-20 मार्क्स है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो। तो अभी आते हैं 2018 का Cutoff, ये था 116.50। तो ये देख सकते हैं आप अलग-अलग कैटेगरीज के लिए, अलग-अलग जो स्पेशलिस्ट पोस्ट आती है उसके लिए भी देख सकते हो। यहाँ पे, अ, ये सारा सेक्शनल Cutoff दिया हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पे वीडियो स्टॉप करके आप ये देख सकते हो। अभी ये है 2017 का, यहाँ पर 109.25 Cutoff था, बाकी एरिया के लिए भी आप पे देख सकते हैं। और ये था उस ईयर का सेक्शनल Cutoff. तो अभी यहाँ पे मैंने एक स्लाइड में यह सारा समराइज कर दिया है। अगर आप देखेंगे तो 109.25, 116.50, 129 एंड 118.50, तो काफ़ी वेरिएशन रहा है। लेकिन अगर आपको रेंज देखना है तो 110 से लेके 130 ये रेंज के बिटवीन रह सकता है। लेकिन आपको क्या करना है, मैक्सिमम मार्क्स लाने का ट्राई करना है, ठीक है। तो इसलिए अभी तैयारी इसे कर लीजिए। और अगर आपको, अ, NABARD का कोई स्पेशल कोर्स ज्वाइन करना है, हमारे यहाँ पे कॉम्बो कोर्स भी है, जैसे आप इसमें R B I plus NABARD plus SEBI का तैयारी कर सकते हैं, तो वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने यहाँ पर उसकी लिंक दे दी है। तो अगर आपको अच्छी तरीके से पढ़ना है, सारा कंटेंट आपको एक जगह पे चाहिए, तो आप हमारा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you for watching this video and all the best for your examination and studies.